अगर आप इस चैनल पे नहीं हैं तो सब्सक्राइब करें बैल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आपको ये ट्राइब करना है ये थोड़े ट्विस्ट के साथ बन रहा है तो पूरा वीडियो एं तक देखना क्योंकि बीच बीच में मेरे थोड़े अलग अलग टाइप आफ चीज़े जो मैं एक्स्परिमेंट करके एक बेस चीज़ बनाती हूँ आज मैंने आपके लिए पेश की है तो आपको एक लस पानी लेना और फिर मैगी लेना है आपको जितनी क्वांटिटी में बनानी आप उस क्वांटिटी में मैगी लीजेगा और मैगी जेन भी अविलेबल है तो वाई वाई का मैगी या फिर जेन मैगी का ले सकते हो एक ब दालके देखो फिर आप मिशे याद करोगे, अब मैगी मसाला लेना है, मैगी मसाले में थोड़ा सा पानी डालना है और फियोरी बना देना है उसका सलरी, इसलिए होता है, क्योंकि हमें एक भी लिझो हुप सब्काइव दीडिया और फिर आड़ किया है एक बर ये करने के बाद आपको इसमें आड़ करना है और एक इंग्रीडिन जो एक्स्ट्रा रहेगा वो है घरम मसाला जी हां गरम मसाला आप वाइन स्पून जितना आड़ कर सकते हो अगर आपको ज्यादा तीखा नहीं पसंद है तो चीक है थोड़ा कम क कर देना इदम पिंच ओफ सॉल्ट और इसे स्टर कर देना एक बर ये स्टर हो जाए फिर उसे कोखोने दीजेगा और इसका पूरा पानी ओड़ने देनेगा फिर अब लेगी पैन एक पैन में लेंगे हम बटर बटर हम अच्छे से इसे मिक्स कर देगे अगर आपको बटर नहींगे खाते हो नो वरी इस तो फिर अपगी भी यूज़ कर सकते हो इससे अप टू यू अगर अपगी यूज़ करें और दो चमंची उसकर हो तो छोटा सा क्यू भी यूज़ करना और अगर आपके बरस मेदा नहीं है या अप मेदा नहीं खाना चाहते हो कोई कि मैंदे से ज्यादा अच्छा टेक्शर आता है ऐसा सिर्फ एक इल्यूजन है दोनों से सेम टेक्शर ही आता है तो आप कुछ भी यूज़ करोगे वह लुक सिमिलर ओनली अब आपको आड करना है धीरे-धीरे करके कि मिल्क को ना एक साथ में डाल दोगे ना तो कंटिन्यू स्टर करना या फिर धीरे-धीरे करना वाटेवर इस कंविनियन तो यू दोनों में से कोई एक टेक्निक आप यूज़ कर सकते हैं और कंटिन्यूस इसको मिक्स करते रहना उसके सारे लियूम्स हटा देना एक बार ल सकते हो पिंच ऑफ गरम मसाला अड़ और गैनो एड़ सॉल्ट और फिर आप यूज़ कर सकते हो ब्लैक पेपर और सो वह आपके विश्य है उसके बाद आपको आप करना है चीज अगर आप चीज नहीं कहते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको यह जो हमने चीज आड़ कर मैंने के पहले जो प्रसेस था उस अच्छे से थिकनेस लेवल तक लाना है मैं अब दूद को उबालते थिक कर देना है उसके बाद हमें आड़ करने है वेज़ी टेबल्स वेज़ी टेबल्स वट एवरीट वेज़ी तेबल्स आप यूज़ कर सकते हो हमने यहाँ पे बल दिये आब वह सब कर सकते है एक फर ही करने के बाद ये स्वास को मैगी लिया मैगी को पूरा डॉाइ होन देणा पूरा पानी निकाल देना पूरा पानी भौईल हो जाना चाहिए उतना हमें करना है आवर को कने करना बड़ पानी को पूरा उबाल देना है वो दोनों चीज डिफरेंस है तो प्लीज आप उसी हिसाथ से हमारा पानी का मेजरमेंट लेना जितना हमने आपको बोला था वन स्मॉल ग्लास एक मैगी के लिए अब मैगी को प्लेस करना है उसके बाद हमको वो सौस जो हमने प्रिपیर किया था हम वो सौस पर आपार करने सौस के लिए भी मैँ आपको डिफरेंद डिफरेंट डिफरेंस बोल सकती हूँ अगर अपको शह एथ उसमें थोड़ा सा टमेटो केचप भी डाल सकते हो थोड़ा सा सेजवान चक्नी भी डाल सकते हो whatever is your choice आपको चीज़े कर सकते हो ठीक है एक बार ये आपको चीज़े इस पे डाल दिया आपने उसके बाद आपको आड़ करना है फिर से मैगी और हाँ और एक चीज जहान में रखना आप लो बिल्कुल भी मैगी या सॉस कोई भी चीज़ ओवर कुक हो गई तो बहुत खराब आएगा टेस्स मज़ा नहीं आएगा तो ध्यान से कुक करेगा सबका टाइमिंग है 2-3 मिनट्स लगता और मैगी को 5-8 मिनट्स लगता आप देख सकते हो हमारी मैगी बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं हुई है और मसाला डालने का रीजन यह है घरा मसाला हुऊ एक बार अब वो आइड करो और फिर मुझे बोलो कि आपको कैसा लगता है वो आपको कोई और नहीं बताएगा आप लोग को टेस्ट भी अच्छा लगेगा और एन्हांस्मेंट मिलेगी और बहुत मजा आजाएगा आइम टेलिंग यू अब यह सॉस वापस से हम इस पर डाल रहे हैं और इसके बार आपको इस पर चीज डालना है अब आप रेडी इसे इंस्टन सर्फ करने वाज़े हो ताब ऐसे कि तो आप इस पर डाल सकतो पैपरिका और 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 अगानो बदिट थोटली ऑप्शनल आपको अच्छा लगता आपकर सकतो अगर अब शचा नहीं लगता तो फाइंग क्यों फर वाच्छिंग